तर्फ लिए ट्रिग्नोबेटरिक इस वेडियो के अंदर हमारी जो सीरी चली वी है उसमें जो नेक्स वेडियो है इसमें हम मैक्सिमम और मीनिमम के बारे में डिसकस करेंगे मैक्सिमम एंड मीनिमम वैल्यू इसके उपर कॉश्चन हमसे पूछे जाते हैं मैक्सिमम और मीनिमम वैल्यू जो है इसके उपर हम डिसकस करने वाले हैं कि वही किस किस टाइप से कॉश्चन आते हैं पहले हमें साइ तो आपको देखो तरिक्का बता देता हूं मैं दो याद रखने हैं जो जो में से कोश्चन पूच्छे जाते हैं एक तो साइन थेटा और एक कोस्ट थेटा मैक्सिमम और मीनिमम वैल्यू के कोश्चन जो है अगर लीनियर मतलब जिसकी पावर सिंगल वाले उसमें से कोश्चन पूच्छे जाते हैं तो इन दो में से पूच्छे जाते हैं कैसे इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो वन तक होती है और मीनिमम वैल्यू कितनी होती है माइनस 1 तक सेम टू सेम कोश में कोश की मैक्सिमम वैल्यू 1 तक होती है और मीनियम वैल्यू कोश की कितनी होती है माइनस 1 तक इसके बाद जो 4 बचेंगे हैं हमारे पास 4 कौँड कौँड से बचे गए वई 10 थिटा 4 थिटा 10 बने गया, 4 बने गया सीकेंट थिटा और क्या बने क्या को सीकेंट थिटा इनकी जो वैल्यू है आपको सिरफ यह याद रखना है कि टैन की इन सब की जो वैल्यू है वह थिटा मैक्सिमुम मतलब की ग्रेटर देन कितनी होती है हमारे पास इन्फाइनाइट मतलब not defined होती है मतलब greatest value infinite plus infinite से कहा तक होती है minus infinite तक होती है ठीक है minus infinite तक है ठीक है न यह हमारे पास याद रखना है यह तो इसमें से जो question कैसा पूछा जाता है अगर कहीं पर आपके पास लिखा हुआ जाता है a sin theta plus b cos theta इस तो आप कैसे करोगे कुछ नहीं करना जादा दिमाग लगाने जो नहीं है सिद्धा निकालो maximum value का formula मरकवास हम लिख देते हैं maximum value is equal to under root of a square plus b square यह इसकी maximum value होगी इसकी minimum value कितनी होगी minimum value के लिए हम क्या करेंगे maximum अधिक्तम होती है minimum noon time होती है ठीक है कई इंदी इकलीस का कोई चक्कर हो तो पहले बताए तो में यह अधिक्तम होती है यह noon time होती है कुछ अगया है इसमें से कि 3 sin theta plus 4 cos theta 3 sin theta plus 4 cos theta इसकी maximum value कितनी होगी और इसकी minimum value कितनी होगी दोनों बताड़ी हमें तो देखें कैसे बताएंगे हमने पता है A sin theta plus B cos theta इसकी हमने अभी अभी निकाल लिए थी बिल्लकुल वोई formula लगा तो क्या बताए था आपको यह A हो गया और यह B हो गया maximum value कैसे निकालेंगे maximum के लिए 3 का square plus 4 का square तीन का square कितना होता है 9 4 का square कितना होता है 16 16 और 9 कितने होगे 25 और 25 किसका root होता है 5 क्या होता है इसके आगे minus का symbol लगाना है तो इसको solve किया था हमने तो यह कितना है था 5 आया लेकिन भार minus का symbol कितना होज़े अगा minus 5 तो इस टाइप से question इसमें पूछे जाते हैं ठीक है चलो इसी में एक type और करवाते हैं यह तो ठीक था कि ऐसा function दे दिया इसके साथ एक all type कैसे कुछे जा सकते हैं वह भी करवाते हैं ठीक है देखिए एक इस टाइप के question पूछे जा सकते हैं उसमें तो यह था यहां तक दे रखता था एक उस ठीटा प्लस भी साइन ठीटा लेकिन कौन सेंट फंक्शन और साथ में आजा है तो कैसे करोगे गवराणे की बिल्कुल भी कैसे कर स्कीомина तो आठ का सकीर कितना होता है चौर요 cha 225 25 यहां प्रकेस तक की वाया गएगी हैं उसमें से 12 हमीशा 14 क्या होते है 12 की गर्म dumb 24 सर्दियों में 20 है सा कुछ नहीं है ठीक बारह हमीशा फिक्स रहे तो इसकी रहेगी चाए घटो' चाए कुम्हक्पढ़िवेलो क्यों कोई फरक नहीं यानि इस function की maximum value कितनी होगी 5 अब इसकी minimum value पूछ ले हम से minimum value तो कैसे बता हो यानि की कम से value कितनी आएगी तो मैंने formula क्या बताया था minus का symbol लगाना है minimum के case में बाकी आजया तो माइनस का सत्रा माइनस बार आएज इस तो कितने हो जाएंगे माइनस 39 हो जाएंगे तो देखिए अभी आपने क्या पड़ा अभी आपने जो पावर वन थी तब आपने maximum और minimum value के बारे में पड़ा अब हम बढ़ते हैं जब पावर डबल होतो कैसे होता तो देखिए सांग थीटा के आपने रेंज पड़ी सांग थीटा के बार हम क्या पड़ा था कि सांग थीटा की जपने ॥ा मलई माइनस बार गलन के बीचा सुफ हारने करती है सेट समय को चेसे बाइड पाास सीधिट बचेंड उसके बाद मैं हमारे पास स्कूंद श्ता नेलं डिक着 होती हैंं सब्सक्राइब क्या होगा सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करेंगे पावर मतलब डबल स्केर कर देटे हैं तो देखिए माइनस का नमर किस में में प्लस में पनुर्ट अब यहां पर क्या बचेएगा जीरो बचे जेगा बचेएगा जीरो मैक्सिमम उन का स्क्वेर न्हीं होता है यहां भी जैबागा, 0 क्योंकि माइनस फ्लस में पहले हो जाएगा, तो सबसे चोटा नमब्र क्या भाज्चिगा, 0 अब यहां देखिए तो इसक देखिए मीनिमम मेल्योетр की पहलेगी हो सकती है वही मीनिमम बैल्योर मेक्सीमम्लेटकर सकते हैं माइनस इनफाइन था कोयी मिंन्बर कि अटो सबसे छोटा नमबर है सिरथ वो वो चेंज होजये गाइगा जीरो से नमबर चोरू होगे और माइनस के नमबर करते किस में गयाट होजएगेいう प्लबस के नमबर वहिए इसमें जब पहुंद स्क्वेटा को शीचेंट स्क्वेटा को सबकी मीनिमम वैल्यों है वो कितनी हो जाएगी जीरों जाएगे इतनी होगी जीरो होगी मैक्सिमम वैल्यू अभी इंफाइना एक तो कि प्लस का नंबर है उसका कितना इसको एक प्लस की रहेगी अब लास्ट नंबर का पता नहीं है तो वैल्यू कितनी भी हो सकती है तो मेरा कहने का मतलब यह है इनकी सिरफ हम एक चीज उप्ज़ब कर सकते सकती है सिरफ मेनिममं वैल्यू ही निकल सकती है तो में से को स्क्यार जो हमारे पास यह स्क्राइब अब हम क्या करेंगे अब हम इस पूश्चन एक्जाम में कैसे पूछ जाते हैं तो है वो लेते हैं हम इसमें ठीक है उसमें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा जैसे कुश्चन आया था व्लस में सेवन स्क्ट किर थेटा यह पूश्चन है से से मेंonda इसकी maximum value कितनी होगी और इसकी minimum value कितनी होगीय भाई है कि एक है maximum और minimum value कितनी कितनी होगी तो maximum देखिए जब इस थाइब कर सवाल आजयeth सवस्बावनाजय साइन और होश्में तो देखिए ये इनके coefficient है ठीक है पांच और साथ क्या है इनके coefficient जो बड़ी value हो ना उसको तो maximum में लिख देना इन दोनों में से वही 7 बड़ा है 7 को लिख दो maximum में जो 40 value हो उसको किसमें लिख देना minimum में तो 5 किसमें आजाएगी minimum में आजाएगी मान लेजिए यही कोशन यह होता है यहाँ पर 4 sin square theta तो 13 को स्क्रेटा होता है तो इसकी maximum value कितने हो जाती 13 मिनियूम कितने हो जाती 4 ऐसे हमारे कोशन चेंज हो जाते हैं ठीक है अब एक और आता है बाकी यह तो दो हमारे पास हो गए एक तो टाइप थी यह दूसरी जो टाइप बची उसमें भई साइन जरू ठोड़ी साइन को सका बाकी function का पूछच रखता हो तो उसमें कैसे करेंगी वह देखिए आपको कुछ एक relation बताता हूं दियान रखना जैसे 10 को ए 10 स्केर थीटा पलस बी कोट स्केर थीटा ठीक है ए 10 स्केर थीटा पलस बी कोट स्केर थीटा तो इसका जो हमें करना है खुशन आ जाए अगर इसकी आप से पहले तो यह बताते हो इसकी कौण ची वैल्यों पूछेगा हम से सिरफ और सिरफ मीनिमम वैल्यों कूछेगा क्योंकि मैंने आपको क्या बता है था 10 और 4 जो function होते हैं इनकी कौण ची वैल्यों एक्जिस्ट करते सिरफ मीनिमम इनकी maximum value एक्जिस्ट नहीं करती है तो इसमें अगर हमें minimum value calculate करनी है इनकी minimum value जो है वो calculate करनी है तो इसके लिए formula अब यह लगा देना plus B secant square theta इसमें अगर हमें इसके minimum भई देखो को साइन होता जब तो इसका वो बन जाता आरा हम से क्या बन जाता है इसके minimum बीट पता लग जाती है तो maximum पता लग जाती है लेकिन हम समष्य होगी secant आगया अगर एक number के साथ में square number के साथ में प्लस उसका reciprocal प्लस हो उल्टा प्लस हो यानि कि कोस को वना पुन सी भाई कोस को उल्टा सीकेंट होता है 10 को उल्टा कोट होता है तो इस केस में भी क्या लग है 200 रूट ओफ ab question कैसे पुछ जाएंगों बताऊंगों आपको अब माल लेजिए a sin square theta प्लस बी को सीकेंट स्क्वेर थेटा इसकी पैटरन के उपर आजाए साइन का उल्टा को सीकेंट होता है तो इसमें हम कैसे लिखेंगे 200 रूट ओफ ab ठीक है अब question कैसे पुछ जाएंगों आपको आपको पूदाता हूं माल लीजिए आपके पास लिखा जाए 5 sin square theta प्लस 10 को सीकेंट square theta इसकी आप से पुछ लें minimum value कितनी होगी तो आप क्या ल root of 50 50 को क्या लिख सकता हूं मैं 25 multiply to 25 देखो 50 को मैं क्या लिख सकता हूं 25 गुणा दो लिख सकता हूं 25 क्या बढ़ के बार आ जाएगा 5 बढ़ के बार आ जाएगा 2 की 5 से multiply करो 10 root 2 तो इसकी minimum value कितनी हो जाएगी 10 root 2 ऐसे हमें question को solve करना है ठीक है अब देखो इसमें भी बाद हमसे आपको समझाता हूं अब देखिए हमसे question कैसे पूछ लेगा जैसे question ऐसे पूछेगा 4 sec square theta plus 9 cosec square theta अब आपका होगे इसका तो correlation ही नहीं बताया तो इसमें हम कैसे निकालेंगे maximum or minimum value important यह देखिए 4 into मैं secant square को कह लिख सकता हूं भाई 1 प्लस देखो मैंने आपको सबसे पहले relation ही समझाये साइन स्केर थेटा प्लस को स्केर थेटा is equal to 1 होता है ठीक है सबसे पहला relation हमने यहीं समझाया था फिर इसको हमने एक बार साइन स्केर से डिवाइड करते ही देखो क्या बढ़ने गया था यह साइन स्केर साइन स्केर कैंचल हो गया तो यह तो वन आ गया को स्केर अपून साइन स्केर भाई कोट स्केर हो गया था इस एक वल टू वन अपून साइन स्केर को स्केर हो गया था आपके पास अपने बढ़ा हो गया यह तो ठीक है न एक बार हम को से डिवाइड कर देगे 10 square co square से co square हमारा cancel हो जाएगा 1 बचेगा 1 upon co square secant square हो गया तो हमें तो secant square की value चीट कितनी हो जाएगी 10 square x plus 1 तो क्या लिख सकता हूँ हमें इसको 10 square theta plus 1 यह तो हमने किसके लिख दे secant square की plus 9 into co secant square की देफ़ यह हमने value ने काड़ रखी 1 plus 4 square theta लिख दिया 4 की 10 square से multiply करवाओ 4 की फिर 1 से करवाओ तो 4 10 square theta plus 4 plus 9 की 1 से 9 9 की 4 square से करवाओ तो 9 4 square theta तो भई देखो अब एक चीज आप note करोगे 4 और 9 तो constant है यह तो 13 होगा भई इसके उपर तो ना गर्मे का अजर बढ़ेगा ना सर्दी का यह fix रहेगी यह value तो plus 4 10 square theta plus 9 4 square theta अब जो formula लिखा है उसमें देखना जा रहा 10 A 10 square theta plus B 4 square सबसे पहला formula यही तो है यह है तो कैसे करेंगे 13 तो as it is जाएगा प्लस इसमें formula पहले 2 आएगा अंड रूट ओफ A की value कितनी 4 multiply B B की value कितनी है 9 तो 13 प्लस 2 इंटू नोचो के 36 36 का root करेंगे कितना आएगा 6 आएगा तो यहाँ पर कितना लिखा जाएगा 6 तो 13 प्लस 6 दोनी 12 13 और 12 कितने होगे 25 तो इसकी जो minimum value आएगी वो कितने आएगी 25 आएगी लेकिन मैं आप कोई बावित हूँ अगर इसी तरीके से करोगे ना तो बड़ी हमें थेड़े नहीं तो इसका एक और भी होता है लेकिन कितने trick याद रखोगे आप मैस में मैस में करते time trick याद नहीं होती अभी आप जोस जोस में कर लोगे कि एक चैप्तर की याद हो जाएकंगे दो की याद हो जाएकंगे जब 5 करेंगे तो पिछे इससाफ हो जाएंगे कोई फाइदा ने लेकिन ऐसी करो ना कि याद हो जाए देखो अब यह जैसे सब भी सब के सारे कोश्ण ऐसे हो जाएंगे ठीक है वैसे करने को तुम्हें ये भी करवाद रखता तो इसी दा question है A secant square theta plus B cosecant square theta का हमारे पास formula होता है formula क्या होता है under root of A plus under root of B सारे का all square कर दीजे मतलब कहने का ये है under root of A मतलब देखो 4 लिखो plus under root of B मतलब 9 लिखो सारे का all square कर दो 4 किसका 2 का होता है plus 9 किसका 3 का उतर square कर दो 3 और दो 5 5 का square कितना होगे 25 तो इसकी minimum value कितनी हो जाती है 25 इस तरीके से कर लो इससे कर लो आपकी मर्जी है ठीक है लेकिन क्या करना है देखो trigonometry में जो important चीजे थी वो लग बग हम कर चुके है अब हमारे पास trigonometry में एकी चीज बसती है वो बसती है जो इसकी application है application मतलब trigonometry का use कहा करते हैं आपने कभी सोचे है कभी trigonometry का use कभी आप सब जीवागर लेंड जाते हो आप देखो जब इस तरह का measurement हो इंडरेक्ट measurement हो तो वहाँ पर क्या योज की जाती है trigonometry योज की जाती है ठीक है डिस्टेंस को इसली calculate करने के लिए तो हमने देखा होगा को एक वे बाट्रास 10 में आते हैं खाते कोई ठैठ निकालना जैसे मिनार के यी टावर के पेर के रहते हैं कोई जैसे और में समंदर हो एक लाइट-ाउस वह आ भाहुके क्या हो यह पर benefits सूंत उक्केक्ण और बैसीड अगर Ci सकते हैं तो यह हमारी वेडियो सी तरिक नोए ठीक ही, अब हम भी नोए नेक्स्ट टोपी का वाँ स्टार्ट करेंगे, ठीक है?